मर्जापोर में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी नचुनावी जनसवागों की असंबोधत कहा घोर साम्फिदाएक जातिवादी और परिवारिवादी हैं इंडी गठ बंधन के लोग गुजरात के राजकोट के टी आर्पी गेम जोन में कल शाम लगी भीशनाग में अब तक 27 लोगों की बृत्यों के समाचार हैं रतकोवी नौ बच्चे भी शामिल हैं आप रगने का कारण शॉट सर्किट बताया जा रहा है प्रधार मुंत्वी नरिंद्र मोधी ने ट्वीट कर जताया दुख कहा राजकोट में आग की घटना ने हम सभी को दुखी किया है मेरी समवेदराएं उन सभी के साथ हैं जिन्होंने अपने प्रिया जनों को खोया है बहुजन समाच पाथी की राश्य देक्षारपूर मुखी मंत्री मायवती ने गुरखपूर में चुनावी जन्सभा में विपक्ष पर जम कर हमला बोला कहा कि बीजेपी कॉंग्रेस समेत अन्य विपक्षी दलों का चुनावी घोशना पत्र सिर्फ चलावा है बारण असी के असी घाट पर मुखी मंत्री योगी आतितनाथ ने एक विशाल जन्सभा को संबोधित करते हुए कहाँ प्रदान मंत्री नारेंद्र मोदी ने दस साल में काशी का चारों विकास किया जोन भदर में अपना दल की राश्य अद्यक्षान उप्रिया पटेल ने दावा किया है कि साथवे चरण के बाद इंडी गटबंधन चारों खाने चित हो जाएगी क्योंकि मोदी जी के नेतरत में तीसरी बार सरकार बनने जा रही है काशी से मत्रा भीजा गया तीन हजार किलो का घंटा आठ किलो मीटर तक सुनाई देगी आवाज ये घंटा तीन हजार किलो अश्ट धातों से बना हुआ है पी-म ने बारा बंकी के अभे चांद वासिया को लिखा पत्र साथ ही अभे के जजबी की खूब तारीफ की पी-म मोदी ने अपने पत्र में लिखा कि आपके स्वास्ते के साथ-साथ विभिन्द विश्यों पर रचित कविताओं के बारे में जानकारी में लोकसवा चुनाफ को लेकर सी-म योगी ने चंदौली में आयो जो जनसवा में भाजपा प्रत्याशी डॉक्र महिंदर नाथ पांडे के पक्ष में वोट मागा कहा आरक्षण के नाम पर दीश का विभाजन चाहता है विपक्ष राश्टी महासची प्रियंका गाधी ने केंदर सरकार पर जम कर हमला बोला कहा ये सरकार बुद्धों पर बात नहीं करती ये सिर्फ जन्पा को गुमराख कर ले गुरकपूर में वहुजन समाजपादी की राश्य देक्ष और उतरप्रदेश की पूर्मों की मंतरी मायावती ने जन्सवा को संबोधत करते हुए कहा कि भाजपा के गलत नीतियों के कारणत व्यवस्था पर बुरा असर पड़ाए सांडार्ट के जरिये चंदौली के बलुआ में मतदाताओं को मतदान के रिए किया गया जागरुक जागरुकता अभियान में उपसित लोगों को मतदान की श्यपत दिलाए गई समाजवादी पाठी के मुखे प्रवक्ता राजे इंद्र चौधरी ने छटे चरण के मतदान के बाद प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा कि भाजपा को भी अपनी हार का अंदाजा हो गया है इसलिए वो और अजगता और सत्ता का दूर्व योग करने पर आमादा हो गई है बुलंद शेयर में मिठाईया बनानी की फैक्टरी पर छाप इमार कारिवाई की गई जहां मौके पर बिना दूद के मिल्क केक बन रहा था खादर सुरक्षा विभाकी टीम ने मौकी से साथ सांपल लिये हैं जिने जाच के लिए प्रयोक शाला भेजा जा रहा है दो तीन दन की राहत के बाद एक बार फिर से लूच चड़ते पारे और भीशन गर्मी का दौश शुरू हो गया है नौत अपाकी शुरूबात और जीट के दूसरे दिन का हाल देखें तो प्रदेश के ज्यादा तर हिस्सों में तापमान सामाने से अधिक हो चुका है माधमिक विद्यालों में चल रहा है भी रोध की बीच बेसिक शिक्षा विभाग ने भी गर्मी की चुटियों में परियावर अंडिवस पर समर क्यांप कराने के निर्देश जारी किया है उत्र प्रदेश राज विद्युत उत्पादन निगम की ओबरा और निजीक शेतर की ललित पूर की इकाई से विद्युत उत्पादन शुरू हो गया है जबकि अनपरा में अभी इंतजार है स्वी चिटांडा की भी 110 मेगावाट की एक यूनिट में उत्पादन बंध हो गया दशेरी आम के शौकीनों की प्रतीक शाजल समाप्त होने वाली है अगले सब्तास से दशेरी आम बाजार में दिखने लगेगा मलिहाबादी दशेरी आम की मांग कई प्रदेशों के साथ ही विदेश में भी रहती है शाजापूर में श्रधालों से भरी बस हाथसे का शिकार हो गई जिसमें 11 यात्रियों की दर्दनाथ मौत हो गई अस हाथसे में बस में सवार लगवग 10 यात्री घायल हो गए कर दो कर दो कि अर प्रदेश कर दो कि ये रहती है